हाँ जी, देखिए एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं और टॉपिक का नाम है कॉस्ट, लागत। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसमें से आपके माइंड में क्वेश्चंस था कि सर हमारे एग्जाम में न्यूमेरिकल्स जो है वो किस टॉपिक से आते हैं। बहुत सारे बच्चों के जो हैं यूट्यूब पे भी कमेंट देखे मैंने और माइंड में क्वेश्चंस भी रहता है। तो ध्यान रखिएगा, कॉस्ट में से कंफर्म है आपको न्यूमेरिकल का एक क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। इससे पीछे जो अभी आपने चैप्टर करा प्रोडक्शन फंक्शन, वहाँ पर आपने देखा था कि जो आपका टेबल था या फिर उसमें बीच बीच में आपको ब्लैंक्स थे उसको फिल करना था, उसी टाइप का एक न्यूमेरिकल आपको कॉस्ट में करना पड़ेगा। लेकिन जो कॉस्ट का जो न्यूमेरिकल्स है उसको करने के लिए आपको इसकी थ्योरी को पहले अच्छे से समझना भी होगा, क्योंकि क्वेश्चन थ्योरी से तो आएगा ही आएगा नो डाउट, और न्यूमेरिकल से भी क्वेश्चन आएगा, दोनों जगह से क्वेश्चन आएंगे। लेकिन अगर आपने इसकी थ्योरी को अच्छे से नहीं समझा तो आप न्यूमेरिकल्स को नहीं कर सकते हैं, क्योंकि थ्योरी में यहाँ पर सिर्फ एक दो चीज़ें नहीं है। प्रोडक्शन फंक्शन में क्या था आपके सामने, आपका टीपी था, एमपी था और एपी था, तीन चीज़ें ही थी। अगर मैं कॉस्ट चैप्टर की बात कर रहा हूँ तो कॉस्ट में आपको बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। कॉस्ट चैप्टर के में आपको जो है जो टॉपिक आपको पढ़ने को मिलेगा कॉस्ट के अंदर, वो टॉपिक आपका रहने वाला है हाँ जी, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कॉस्ट के अंदर जो भी आपको टॉपिक पढ़ने को मिलेंगे वो आपके पास में कुछ इस तरीके का पढ़ने को मिलेगा। एक तो TFC आपका है, टोटल फिक्स कॉस्ट, एक आपका MC, इसे मार्जिनल कॉस्ट कहते हैं, एक आपका TVC total variable cost है, एक आपका TC total cost है, आपका इसके बाद AFC average fix cost, average variable cost and average cost. ये सात तरीके के कॉस्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो इससे पहले प्रोडक्शन फंक्शन में जो आपने न्यूमेरिकल्स किए हैं, वो जो न्यूमेरिकल्स आपने इससे पहले किया है उन न्यूमेरिकल्स के अंदर सिर्फ तीन ही टर्म्स थे। एक तो एवरेज प्रोडक्ट था, मार्जिनल प्रोडक्ट था और टोटल प्रोडक्ट था, TP, MP और AP। तो वहाँ न्यूमेरिकल थोड़ा कंपेरेटिवली ईजी रहा हमारे लिए। बट यहाँ पर आपके पास में जब क्वेश्चन न्यूमेरिकल का आएगा तो आपको इन सातों चीज़ें होंगी आपके टेबल में और सातों में चीज़ें मिसिंग होंगी। तो अगर आप इनके मीनिंग को अच्छे से नहीं समझते हैं तो फिर न्यूमेरिकल्स आपके लिए जो है वो आपके लिए पैनिक क्रिएट करेगा। मैं डरा नहीं रहा हूँ आपको, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर कोई फार्मूला नहीं है बेसिक कि आप कोई फार्मूला लगा करके उसमें आप अप्लाई करोगे और आपको आपका आंसर मिल जाएगा। सोच समझ करके बीच बीच के ब्लैंक को फिल करना होगा। और सोचने समझने की शक्ति कहाँ से आएगी आपको? जब आप इन कॉस्ट के बारे में अच्छे से वन बाय वन करके डिटेल में आप समझेंगे। ठीक है, तो हम न्यूमेरिकल्स की बात अब जब करेंगे जब हम न्यूमेरिकल्स पे आएंगे। उससे पहले हम सारा कॉन्सेप्ट इस चैप्टर का समझ लेते हैं, उसमें सब कुछ आपको बताया जाएगा। तो आइए सबसे पहले मैं बात करता हूँ कॉस्ट की। तो बेसिकली कॉस्ट को दो पार्ट्स में डिवाइड करा है मोटा मोटा देखा जाए तो। एक तो आपका कॉस्ट है एक्सप्लिसिट कॉस्ट और एक आपका हो गया इम्प्लिसिट कॉस्ट। अब सवाल यह है कि सर एक्सप्लिसिट कॉस्ट क्या है और इम्प्लिसिट कॉस्ट क्या है? तो एक्सप्लिसिट कॉस्ट ये है, ये वो कॉस्ट है जिस पर आपने एक्चुअल में पैसे को खर्च किया है। अब आप कहोगे सर पैसे को तो खर्च हम हर चीज़ पे ही करते हैं। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, जैसे मान लीजिए आपने एक प्लान करा कि आप चाह रहे हैं कि अपने घर में ही ग्राउंड फ्लोर पे ही आप कोई दुकान खोल लें। फिलहाल अभी आप घर बैठे हुए हैं, बेरोजगारी का दौर है, तो आपने ऐसा प्लान करा कि कुछ तो बैठे बैठे कुछ तो आमदनी होगी शायद। तो आप जब उस दुकान को खोलोगे तो दुकान को खोलने में आपको बहुत सारा सामान को खरीद के बाजार से लाना पड़ेगा, इसको आप बेचोगे। तो जो सामान आप खरीद करके ला रहे हैं उस पर आपने खर्चा किया या नहीं किया है, या वो फ्री में ही बाजार से उठा के लिया है, खर्चा किया। उसी कॉस्ट को हम क्या बोलते हैं, एक्सप्लिसिट कॉस्ट कहते हैं। क्लियर है? लेकिन कुछ ऐसे खर्चे जो छुपे हुए हैं, जो शायद आप भी उतने ध्यान से नहीं देख पा रहे हैं, वो खर्चा कौन सा है? जो आपने अपना कमरा यूज में लेकर के आप आए हो, उसका किराया भी तो बनता, भले वो आपका ही मकान है।
आपको यहाँ पे लग क्या रहा है, पहले इस बात को समझिएगा। आप 10,000 रुपए का सामान मार्केट से खरीद कर लाते हैं, ठीक है, 10,000 रुपए का सामान आप मार्केट से खरीद करके लाए और आपने उसको 12,000 रुपए में बेच दिया, ठीक है ना। ये आप क्या करके लाए, आप ये परचेज करके लाए बाजार से, और ये आपने क्या करा, ये आपने सेल करा। तो आपको तो यही लगेगा कि आपने 2,000 रुपये क्या कर लिया, प्रॉफिट कमा लिया, बट ऐसा नहीं है, क्योंकि आपको लग रहा है कि आपने 2,000 रुपये का प्रॉफिट कमाया है, लेकिन आप खुद सोचिए, अगर आप वो दुकान ना खोल करके उसको किराए पे दे देते, रेंट पर दे देते, तो रेंट से कितना आपको आ जाता, रेंट से कितना आता आपको, मान लो रेंट से आपको 5,000 रुपये आ जाता। अगर आप दुकान नहीं खोल के अगर आप रेंट देते तो महीने की आमदनी कितनी होती है आपकी, 5,000 रुपये। किराए पे लगा देते उसको तो महीने की आमदनी 5,000 रुपये होती, लेकिन दुकान खोलने की वजह से कितने की आपके पास में पैसे आ रहे, 2,000 रुपये। तो यहाँ तो साफ साफ दिख पा रहा है कि आपका जो है 3,000 रुपये का लॉस हुआ है, बल्कि दुकान खोलने से ही। बात समझ में आपको कुछ आई या नहीं आई? लेकिन शुरुआत में आपको 2,000 का प्रॉफिट इसलिए दिख रहा था क्योंकि आपने सिर्फ एक्सप्लिसिट कॉस्ट को आपने ध्यान में रखा था 10,000 रुपये को, लेकिन जो इम्प्लिसिट कॉस्ट है, जो आपके खुद अपने घर से लगा रहा है एक जो है एंटरप्रेन्योर, उस लागत को उसने ऑब्जर्व नहीं किया। मेरी बात समझे? दुकान खोलने का फायदा जब होगा जब 5,000 रुपये अगर आप ना भी खोलो तो 5,000 रुपये किराया आ रहा है, दुकान खोलने से 5,000 से ऊपर आ रहा है पैसा, तब वहां पे दुकान खोलने का फायदा है, नहीं तो उससे अच्छा कि उसको किराए पे ही दे दिया जाए। तो ये हिसाब किताब सही मायने में आप तब लगा पाओगे जब आप दोनों कॉस्ट का ध्यान रखोगे। तो यहाँ पे दो कॉस्ट की मैं बात कर रहा हूँ, एक इम्प्लिसिट कॉस्ट और एक एक्सप्लिसिट कॉस्ट। ये जो सामान आप बाहर से खरीद के लाए थे ना, ये जो सामान आप बाहर से खरीद के लाए, इसको हम बोलते हैं एक्सप्लिसिट कॉस्ट, जो आपको साफ साफ नजर आ रहा है, जिस पर आपने खर्चा किया और बाहर से आप लेकर के आए हो, जिस पर आपके पैसे खर्च भी हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन आपने 5,000 रुपए जिस पर आपके पैसे बेसिकली खर्च नहीं हुए, आपने अपना घर ही इस्तेमाल में लगा दिया। एक जो है प्रोड्यूसर खुद का फर्म, मतलब खुद का अपने घर से ही अपनी कोई प्रॉपर्टी यूज में ले आया वो, तो आपने इस कॉस्ट को जो है ध्यान में नहीं रखा, हिडन कॉस्ट है कहीं ना कहीं ये। इस कॉस्ट को हम बोलते हैं इम्प्लिसिट कॉस्ट। पता लगा आपको एक्सप्लिसिट कॉस्ट क्या होता है और इम्प्लिसिट कॉस्ट क्या होता है? मेरी बात समझे? आप बताइए, आप बिजनेस कर रहे हैं तो क्या सिर्फ आप एक्सप्लिसिट कॉस्ट का ध्यान में रखते हुए काम प्रॉफिट को आप कैलकुलेट करोगे, या आप एक्सप्लिसिट प्लस इम्प्लिसिट दोनों कॉस्ट को ध्यान में रखते हुए ही आप बता पाओगे आपको प्रॉफिट हो रहा है लॉस हो रहा है? बताइए, समझ में आया या नहीं आया आपको? पता लगा एक्सप्लिसिट कॉस्ट कौन सा होता है? ये वो जो है डायरेक्ट कॉस्ट होते हैं जो डायरेक्टली आपको नजर भी आता है, जो आपका खर्च आपने किया है। बट इम्प्लिसिट कॉस्ट कौन सा होता है? जो प्रोड्यूसर एक अपनी तरफ से ही अपने घर से अपनी पर्सनल एसेट्स को बिजनेस में लगा देता है, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम इम्प्लिसिट कॉस्ट कहते हैं। और दूसरा इम्प्लिसिट कॉस्ट का एक और एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए कि वो आपको यहाँ पे तो 2,000 रुपये का प्रॉफिट दिख गया, क्योंकि आपने यहाँ पर सिर्फ एक्सप्लिसिट कॉस्ट को ही इंपॉर्टेंस दी है, इसलिए आपको 2000 का प्रॉफिट तो यहाँ पर दिख रहा है। क्लियर है जी। और अगर हम बात करें यहाँ पर 5000 रेंट आपका इम्प्लिसिट है, प्लस अगर आप कहीं और काम करते तो आपको 10,000 रुपये तो सैलरी मिलती, मिलती है या नहीं मिलती? आप सेल्फ एम्प्लॉयड है ना, 10,000 रुपये की सैलरीज मिलती है आपको। तो अगर आप कहीं बाहर काम करते अपने घर को किराए पे लगा कर करके, तो इस समय आप महीने के 15,000 रुपये आपको मिलते, 10,000 रुपये आपकी तनख्वाह थी और 5,000 रुपये आपको ये था। लेकिन दुकान लगाने से हुआ क्या, 2,000 रुपये आए और 15,000 रुपये गए, तो मतलब 13,000 का नुकसान हुआ ना। तो असली मायने में प्रॉफिट एंड लॉस की तुलना जब की जा सकती है या प्रॉफिट एंड लॉस का हिसाब जब लगाया जा सकता है जब आप इम्प्लिसिट कॉस्ट और एक्सप्लिसिट कॉस्ट दोनों को ही देखें। अगर आप सिर्फ एक्सप्लिसिट कॉस्ट को देखेंगे कि भैया मैं इतने रुपए का सामान लाया था, 10,000 का, 12,000 का बेच दिया, 2,000 का प्रॉफिट हो रहा है, तो आप इससे मूर्ख ही बने रहेंगे जीवन भर, है ना। समझदार इंसान क्या करेगा, उस दुकान को बंद करेगा और किराए पे लगाएगा और खुद काम पे लग जाएगा, अगर एक लंबे समय तक उसके साथ में ऐसा ही रहा तो। समझे नहीं समझे आप? क्लियर है? लेकिन अगर आप अपने इम्प्लिसिट कॉस्ट का ध्यान में नहीं रखते हो तो आप तो यही सोच के बैठ जाओगे आपको 2,000 का प्रॉफिट हो रहा है, जबकि कहीं ना कहीं 13,000 रुपये हर महीने नुकसान हो रहा है। मेरी बात समझे? तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, ये क्या चीज़ें हैं, ये हैं आपकी, ये आपके इम्प्लिसिट कॉस्ट है। क्लियर है? समझे? कोई डाउट है तो पूछिए। अब देखो यहाँ पर क्या है, explicit cost, it is the actual money expenditure on inputs और पेमेंट। एक्सप्लिसिट के बारे में क्या कह रहा है, it is the actual money expenditure, ये तो दिखता है साफ साफ कि भैया इसमें मनी एक्सपेंडिचर हुआ है, और payment made to outsider for hiring their factor services. Outsider को कुछ ना कुछ खर्चा आपने किया हुआ है उसके फैक्टर सर्विसेज। फैक्टर सर्विसेज किसे कहते हैं? फैक्टर सर्विसेज, फैक्टर में चार चीजें आती हैं, ठीक है जी। एक एक बातों को समझिए पहले आप। फैक्टर में चार चीजें आती हैं। एक तो आपके पास में आती है लैंड, किसी से अगर आप जमीन ले रहे हो, जैसे मैं पढ़ा रहा हूँ आपका रेंट के क्लासरूम में, तो ये क्या हो रहा है, ये फैक्टर सर्विस है जो मेरा लैंडलॉर्ड मुझे प्रोवाइड करवा रहा है। इसके रिस्पेक्ट में मैं क्या दूंगा उसको, रेंट दूंगा, ठीक है जी, इसे फैक्टर बोलते हैं। और लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, ये कुछ चीजें क्या, फैक्टर मतलब होता है संसाधन जिसकी सहायता से आप चीजों का प्रोडक्शन करते हो। किसी भी चीज का प्रोडक्शन कर रहे हो, चाहे गुड्स का या सर्विसेज का, आपको कुछ रिसोर्स की नीड होती है, वो रिसोर्सेज आपके सामने ये रहे, इसी को हम फैक्टर बोलते हैं, land, labour, capital and entrepreneur. Clear है? जो लैंड दे रहा है उसको क्या मिलेगा रिस्पेक्ट में, रेंट। जो लेबर दे रहा है उसे क्या मिलेगा, और जो कैपिटल दे रहा है उसे क्या मिलेगा? इंटरेस्ट। और जो यहाँ पर एंटरप्रेन्योर मतलब अपना रिस्क ले रहा है उसे क्या मिलेगा? प्रॉफिट मिलेगा। क्लियर है जी? तो ये हमारे पास में क्या है, ये हमारे फैक्टर है, इसी को हम क्या बोलते हैं? Factor services. तो जो फैक्टर सर्विसेज मिलने पर आप उस पर क्या कर रहे हो, उस पर आप खर्च कर रहे हो आउटसाइडर को, वो आपका एक्सप्लिसिट कॉस्ट है, क्योंकि साफ साफ वो नजर आ रहा है। Payment of raw material etcetera. और बात करें इम्प्लिसिट कॉस्ट की, तो it is the estimated value of the input supplied by the owners, जो ऑनर्स खुद अपने खुद लगा रहा है, including normal profit. For example interest on capital, कई बार वो अपने घर से पैसा लगा देता है और उसका इंटरेस्ट को काउंट ही नहीं करता है, अपने घर का रेंट ही नहीं होता है, ठीक है ना, रेंट ऑफ ऑन लैंड मैंने एग्जाम्पल लिया। तो ये सारे कौन से कॉस्ट हैं? ये इम्प्लिसिट कॉस्ट हैं। तो आप हमेशा से व्यवसाय करेंगे और अपनी लागत की गणना करेंगे, मतलब कॉस्ट का कैलकुलेशन करेंगे, तो आप सिर्फ एक्सप्लिसिट कॉस्ट का ध्यान में मत रखिएगा। खैर एक्सप्लिसिट कॉस्ट ऐसा कॉस्ट होता है जो आपके ध्यान में ऑटोमेटिक आ ही जाता है, क्योंकि आपने पैसे पेमेंट करा है। लेकिन दूसरे कॉस्ट किसकी बात कर रहा हूँ मैं? इम्प्लिसिट कॉस्ट की। तो ये आपको सोचना पड़ेगा कि आपने अपने कौन से पर्सनल चीज़ें बिजनेस में लगाई हुई हैं, वो भी आपकी क्या है, आपका कॉस्ट है। ये बात समझ में आई आपको? क्लियर है? अब हम यहाँ पर पढ़ते हैं differentiate between the explicit cost and implicit cost. It is the payment made to outsiders for hiring factor services, ये एक्सप्लिसिट कॉस्ट होता है। Implicit cost, it is the cost of self supplied factor, जो मैं खुद अपने थ्रू जो है इस फैक्टर को सप्लाई कर रहा हूं। Money payment, it involves actual money payment on buying and hiring, इसमें मनी की पेमेंट होती है। It involves inputted value, इसमें सिर्फ अंदाजा लगाया जाता है कि मेरा मकान जो है 5,000 रुपये किराया मुझे मिल जाता, बट एक्चुअल मैं अपने आप को 5,000 रुपये किराया दूंगा नहीं। समझे नहीं समझे आप? तो ये इसमें सिर्फ और सिर्फ ये वैल्यूज लगाई जाती है और इसमें एक्चुअल में मनी पेमेंट होता है। Example, payment of wages, rent, insurance premium etcetera, interest on capital, rent on land, ठीक है ना, ये कुछ एग्जाम्पल है। तो ये समझ में आया पहले आपको इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट क्या होता है। अब मैंने आपको कितने तरीके के कॉस्ट बताए अभी थोड़ी देर पहले, दो, एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट। अब इससे पहले भी मैंने कॉस्ट को अलग अलग कैटेगराइज किया था, वो कितने तरीके के किए थे मैंने आपको, 7, ठीक है ना। उसमें सबसे पहले आपको समझना है टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है, टीएफसी के बारे में। वन बाय वन सबको समझते चले जाओगे तो अच्छे से क्लियर होगा आपका। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या हमारे पास में, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट। तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट में अगर मैं बात करूं टीएफसी, देखिए ये क्या होता है टीएफसी। टीएफसी किसे कहते हैं? टीएफसी के अंदर कुछ ऐसी लागतें होती हैं जिसमें आप अपने प्रोडक्शन लेवल को बढ़ाओ चाहे घटाओ, उस कॉस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो कॉस्ट उतना ही बना रहता है। अगर आप ज़्यादा प्रोडक्शन करेंगे तब भी उतना ही खर्चा आएगा, अगर आप कम प्रोडक्शन करेंगे तब भी आपका उतना ही खर्चा आएगा, इवन अगर आप प्रोडक्शन नहीं करेंगे तब भी आपका उतना ही खर्चा आएगा। मतलब output level, production output level में चेंजेस होने के साथ साथ जो कॉस्ट फिक्स रहता है उस कॉस्ट को हम फिक्स कॉस्ट कहते हैं। आप कहेंगे सर एग्जाम्पल समझाइए, ऐसा समझ में नहीं आ रहा है, तो इसका एग्जाम्पल आप समझ लीजिए। एग्जाम्पल अगर आप देखते हैं इसका, तो मान लीजिए कि मैं जो क्लासरूम में आपको पढ़ा रहा हूँ, तो ये आप इसका जो है रेंट मेरे लिए क्या है, एक फिक्स कॉस्ट है। क्योंकि अगर मैं इस क्लासरूम में ज़्यादा बच्चे पढ़ा लूँ और बच्चे आ जाए, मैं प्रोडक्शन लेवल बढ़ा लूँ, तो मेरा रेंट बढ़ेगा नहीं। अगर आप इस क्लासरूम में एक या दो स्टूडेंट हो तो उसको देखते हुए भी मेरा रेंट कम होगा नहीं। इवन अगर मैं ताला मार करके अपने गांव घूमने चले जाऊं तो मेरा रेंट जीरो होगा नहीं। तो ये मेरी कौन सी कॉस्ट हुई? ये फिक्स्ड कॉस्ट है। प्रोडक्शन लेवल चाहे जीरो हो, चाहे इंक्रीज हो, चाहे डिक्रीज हो, चाहे 4 बैच पढ़ाऊं, चाहे इसमें मैं 5 बैच पढ़ाऊं, ठीक है ना। आउटपुट लेवल इंक्रीज हो, डिक्रीज हो और जीरो हो, क्लियर है, तब भी मेरा कॉस्ट सेम लेवल का बना रहेगा, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। इसको हम टोटल फिक्स कॉस्ट कहते हैं। परमानेंट एम्प्लॉय की सैलरी, जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो होते हैं ना, उसे परमानेंट एम्प्लॉय बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि भैया चाहे आप काम हो या काम ना हो, उसको सैलरी तो मिलेगी मिलेगी। तो गवर्नमेंट के लिए क्या है वो, गवर्नमेंट के लिए वो फिक्स कॉस्ट है। क्लियर है जी, समझे? अब चाहे गवर्नमेंट प्रोडक्शन लेवल बढ़ा दे, चाहे प्रोडक्शन लेवल कम कर दे, चाहे प्रोडक्शन लेवल जीरो कर दे, तो जो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, गवर्नमेंट को उसको जो है गवर्नमेंट का कॉस्ट रहेगा, गवर्नमेंट को वो खर्च करना ही पड़ेगा। क्लियर है? तो ये कुछ एग्जाम्पल किस चीज़ के हैं, टोटल फिक्स कॉस्ट के हैं। अगर आप अभी भी नहीं समझे तो आप टेबल से आप समझ सकते हैं। क्वांटिटी या आउटपुट लेवल है जीरो, जीरो है तब भी मुझे यहाँ पर अपना जो है समझिए रेंट मान लो मुझे अपना 1000 रुपये देना पड़ रहा है। अगर मैंने प्रोडक्शन लेवल बढ़ा दिया तब भी मेरा रेंट कितना देना पड़ेगा, 1000। और अगर मैंने प्रोडक्शन लेवल और बढ़ा दिया तो कितना देना पड़ेगा, चलिए और बढ़ा दिया प्रोडक्शन लेवल, अब कितना देना पड़ेगा लल्ला, और प्रोडक्शन लेवल बढ़ा लिया मैंने, चलिए आप बताओ। तो मतलब कि आउटपुट लेवल इंक्रीज हो, डिक्रीज हो, इवन जीरो हो, टीएफसी में कोई चेंज नहीं आता है। तो आप अब समझ पाए कि टोटल फिक्स कॉस्ट क्या होता है। क्लियर है? अब टोटल फिक्स कॉस्ट का डायग्राम की बात करते हैं, सर इसका डायग्राम कैसा होगा, तो आइए डायग्राम भी देखते हैं इसका।
सामने देखो, सामने देखिए, अभी मैं करता हूँ, अभी मेरे कान में आ गई आवाज़। हाँ, वाई एक्सिस क्लियर है जी, समझे नहीं समझे? हाँ जी, देखो टोटल फिक्स कॉस्ट की बात करें, ये आपका जो डायग्राम है ये टीएफसी का डायग्राम है, टोटल फिक्स कॉस्ट। और ये क्या है हमारे पास पे, ये टोटल फिक्स कॉस्ट का जो है मेरे पास में एक लेवल है। यहाँ देखो जरा, अब देखिएगा मेरा ये क्या है, क्वांटिटी या आउटपुट है, और यहाँ पे मैं बना रहा हूँ टीएफसी। अब जरा इस बात को समझिएगा कि मेरा आउटपुट लेवल अगर जीरो है तो टीएफसी है या नहीं है। अगर मैं आउटपुट बढ़ा रहा हूँ तो मेरा टीएफसी कितना है, अगर मैं आउटपुट और इंक्रीज कर दूँ तो मेरा टीएफसी कितना है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि टीएफसी का आपका क्या हो गया, ये टीएफसी का आपका डायग्राम हो गया, समझे? टोटल फिक्स कॉस्ट समझ में आया शेड्यूल से, क्लियर है। लेकिन आपके अब सवाल ये आता है कि सर एवरेज फिक्स कॉस्ट क्या होता है। एवरेज फिक्स कॉस्ट देखिएगा, पहले तो ये आपके पास में फिक्स कॉस्ट और ये आपके पास में एवरेज, तो नाम से क्लियर है। एवरेज का तो मतलब होता है कि भाई बराबर बराबर बांट दो, मीन होता है एवरेज का मतलब कि आप इक्वल इक्वल शेयर कर दो। और किस चीज़ को इक्वल इक्वल शेयर करने की बात कर रहे हैं, फिक्स कॉस्ट की। तो यही जो टीएफसी है इसी को बराबर बराबर बांट देंगे आउटपुट पे, तो यही मेरे पास में एवरेज फिक्स कॉस्ट बन जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, एवरेज फिक्स कॉस्ट का जो फॉर्मूला है वो TFC divided by quantity. Clear है या नहीं है, समझे? तो यहाँ पर आप क्या करने वाले हैं, सबसे पहले टीएफसी को आप जीरो से डिवाइड करेंगे, जीरो से किसी भी संख्या को डिवाइड करते हैं तो इन्फिनिटी आता है, ठीक है जी। आपका क्या आएगा, इन्फिनिटी आएगा। अब 1000 को एक में बांटेंगे तो कितना आएगा आपका, 1000 आएगा, और आपका कितना आएगा, 500 आएगा। और यहाँ पर आपके पास पे कितना आएगा, 333.33, और यहाँ पर कितना आएगा आपका 250, और यहाँ पे आपका आएगा 200। मेरी बात समझे या नहीं समझे आप? क्लियर है जी, कोई डाउट? तो आपके पास में ये आपका AFC होता है, जिस FC मतलब एवरेज फिक्स कॉस्ट का, तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट को डिवाइड करना है, इक्वल इक्वल शेयर करना है फिक्स कॉस्ट को, टोटल फिक्स कॉस्ट को किसमें, क्वांटिटी में। तो आपके पास जो ईच पे शेयरिंग आएगा, जो ईच यूनिट पे जो शेयरिंग आएगा उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं एवरेज फिक्स कॉस्ट। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है? एक बात बताओ, जैसा कि मैंने आपके पास में AFC का फॉर्मूला बताया है, AFC का फॉर्मूला जो है, AFC का फॉर्मूला कुछ मैंने इस टाइप का बताया आपको, TFC upon में क्वांटिटी। अब एक बताओ, आंसर जीरो आने के लिए कभी भी आप डिवाइड करते हैं, गणित इतना आपने सीखा है, 10 तक तो आपने सीखा ही सीखा है कि कभी भी जब हम डिवाइड करते हैं तो जीरो आंसर लाने के लिए जरूरी ये होता है कि न्यूमरेटर जीरो हो, तभी आंसर जीरो आएगा, तभी जीरो नहीं आएगा। एक बार बताओ, कभी भी क्या न्यूमरेटर जीरो हो सकता है? टोटल फिक्स्ड कॉस्ट कभी जीरो नहीं होगा, इवन आउटपुट लेवल जीरो हो जाए तब भी वो इंकर्ड रहेगा। तो इसका मतलब है कि आपका ना तो कभी TFC zero होगा, और इस हिसाब से जब TFC कभी जीरो नहीं होगा तो फिर AFC भी कभी जीरो, तो नेगेटिव तो भूल ही जाओ, नेगेटिव तो होता है जीरो से भी बिलो। तो एक बात समझ में आ गया आपको, एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट तो आपका गिरता चला जाएगा, एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट आपका गिरता चला जाएगा अगर आप देखें तो 1000, 500, 333, 250, 200। क्यों गिरता चला जाएगा? हमेशा डिमिनिशिंग नेचर का होगा। क्यों? क्योंकि सेम टोटल फिक्स्ड कॉस्ट ज़्यादा आउटपुट पर शेयर होगा तो ईच की शेयरिंग पे कम आएगा नहीं आएगा, फिर उतना ही कॉस्ट आपका और ज़्यादा आउटपुट पर शेयर होगा तो कम होगा नहीं होगा। 10 रुपये को 2 लोगों में बांटो, 10 रुपये को 5 लोगों में बांटो, तो भैया हर किसी किसी में तो कम आएगा ही आएगा। तो टोटल फिक्स कॉस्ट तो फिक्स है, बट आप आउटपुट बढ़ाते चले जाओगे तो ईच के शेयरिंग में तो कम कम आएगा ही आएगा। तो इसलिए आपका AFC always diminishing nature का होगा, बट ये कभी भी जीरो नहीं होगा, कभी भी नेगेटिव नहीं होगा। समझे? क्लियर है? तो अगर मैं AFC के बारे में बात कर रहा हूँ तो आप इस बात को भी समझिएगा, AFC fall होता चला जाएगा बट कभी भी जीरो और नेगेटिव नहीं होगा। क्लियर है जी, मेरी बात समझे? तो आउटपुट लेवल बढ़ने के साथ साथ AFC का बिहेवियर क्या होता है? डिमिनिशिंग, डिक्रीजिंग। ये बात समझे ही नहीं समझे? तो आज कोर्स में दो बातों पर चर्चा कर चुका हूं मैं, AFC और TFC। Clear है जी, मेरी बात समझे? अब नेक्स्ट क्लास में हम आगे इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे।